IPL 2024 सीजन की शुरुवात हो चुकी है लोगसभा चुनाव के कारण भारतिय त्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने IPL के 17 सीजन का पूरा कार्यक्रम जारी नहीं किया था लेकिन अब बोर्ड ने आगे का शेडिूल जारी कर दिया है 17 संसकरण का फाइनल 26 मई को चेननई के चेपॉक स्टेडियम में होगा जबकि दूसरा क्वालिफायर मैच भी 24 मई को इसी शहर में खेला जाएगा वहीं अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 21 मई को पहला क्वालिफायर और 22 मई को इलिमिनेटर मुकाबला खेला जाएगा BCCI ने पहले चरण के लिए 21 मैचों का कार्यक्रम घोशित किया था जिसका पहला मैच 22 मार्च को खेला गया IPL 2024 के पहले फेज का अंतिम मुकाबला 7 अप्रेल को खेला जाना है इस बीच बोर्ड ने आगे का शेडियूल जारी कर दिया है IPL 2024 में शामिल 10 तीमों को दो ग्रुपों में बाटा गया है ग्रुप A में मुंबई इंडियन्स, पोलकाता नाइट राइडर्स, राजस्थान रोयल्स, दिल्ली कैपिटल्स और लखनव सुपर जायंट्स शामिल है जबकि ग्रुप B में चैनने सुपर किंस, सन्राइजर्स हैदराबाद, रोयल्स चैलेंजर्स बेंगलुरुक, पंजाब किंस और गुजरात टाइटन्स शामिल है दोनों ग्रुप की सभी टीमों के बीच एक-एक मैच खेला जा चुका है